हेलो जुगनूस, क्या हालचाल, what's up and welcome back to Gravity Circle, अपना आपका अपना यूट्यूब चैनल जिस पर हम लोग क्लास 11th के टॉपिक्स स्टडी कर रहे हैं। और अब हम लोगों का आज हाइड्रोकार्बन खत्म हो जाएगा। वैसे तो मैं पिछले लेक्चर में ही खत्म करता था, पर मैंने कहा ठीक है एक लेक्चर और सही। तो बस अब हम लोगों की यहाँ पर जो एरोमेटिक कंपाउंड्स है उसकी केवल और केवल Chemical Properties बची है। तो आइए हम इनकी Chemical Properties बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस करें। और इसके लिए मैंने सेपरेट लेक्चर इसलिए लिया क्योंकि ये केमिकल प्रॉपर्टी के ऊपर बेस्ड पूरी क्लास 12 की केमिस्ट्री है। क्लास 12 में एरोमेटिक कंपाउंड्स के ऊपर इतने सारे सवाल बनते हैं कि पूछो मत, नहीं पूछो पर पूछो मत, समझ गए, नहीं समझे कोई बात नहीं। Gravity Circle शॉर्ट सब्सक्राइब कर लो। Gravity Circle यूट्यूब चैनल जो है उसका नया चैनल है Gravity Circle शॉर्ट्स, जहां पर बहुत प्यारे प्यारे शॉर्ट्स आते हैं जो आपको बहुत हेल्प करेंगे इन योर प्रिपरेशन, स्ट्रेटेजी वगैरह वगैरह। तो आप उसको सब्सक्राइब करके रख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और पहली केमिकल प्रॉपर्टी की बात करते हैं, that is electrophilic, electrophilic substitution, electrophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction. ठीक है, अब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में पहले मैं आपको रिएक्शंस करके बता दूं। हाँ ठीक है सर, पहले रिएक्शंस करके बता दो। चलिए, सबसे पहली केमिकल रिएक्शन होती है यहां पर हेलो halogenation. सबसे पहली केमिकल प्रॉपर्टी जो आती है वो आती है halogenation. सर halogenation कैसे होगा? देखिए आपके पास में यहां पर एक Benzene का रिंग आ गया। इस Benzene के रिंग के अंदर आपने डाल दिया यहां पर Cl2 नाम का कंपाउंड। यहां पर आपने एक AlCl3 नाम का एक कैटलिस्ट ले लिया। तो आपने यहां पर क्या देखा कि इस AlCl3 नाम के कैटलिस्ट की प्रेजेंस में यहां पर आपके Benzene के रिंग के ऊपर Cl अटैच हो गया। इसको बोलते हैं halogenation, यानी Benzene रिंग पर हेलोजन का जुड़ जाना। एक एग्जांपल और बताता हूं। मान लीजिए आपके पास में Benzene रिंग है, उसके ऊपर आपने ब्रोमीन डाल दिया। लेट से यहां पर आपने ले लिया एनहाइड्रस FeBr3। तो यहां पर ये क्या करेगा, यहां पर ये आपके Benzene के रिंग के ऊपर ब्रोमीन लगा देगा। तो ये बन जाएगा आपका क्लोरोबेंजीन और ये बन जाएगा आपका ब्रोमोबेंजीन। क्लियर, बहुत इजी है, क्लोरोबेंजीन एंड ब्रोमोबेंजीन। देख लो इसको, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो पूछो, मेरे ख्याल से तो बहुत ही ज्यादा इजी है, कोई परेशानी इसके अंदर आपको कहीं से कहीं तक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, halogenation क्लियर हो गया, कोई परेशानी पक्का? हम्म, अच्छा, एक स्टार बनाकर एक रिएक्शन और लिखेंगे, In case of in case of excess of chlorine, अगर आपके पास में बहुत एक्सेसिव अमाउंट में क्लोरीन है तो यहां पर क्या होगा, यहां पर आपका जो Benzene है, आप लोग सब जानते हो कि Benzene के छह कार्बन पर, Benzene के छह कार्बन पर छह हाइड्रोजन होते हैं। तो यहां पर अगर आपने एक्सेस ऑफ क्लोरीन ले लिया तो in presence of anhydrous AlCl3 एकदम डार्क कंडीशन में और टेम्परेचर एकदम ठंडा अगर रखोगे तो यहां के सिक्स टू से ट्वेल्व, ट्वेल्व क्लोरीन में से सिक्स क्लोरीन इन सिक्स हाइड्रोजन को लेकर यहां से सिक्स मोल्स ऑफ HCl को लेकर बाहर हो जाएंगे। और यहां पर अब आपका जो Benzene का रिंग बचेगा उसके छह के छह हाइड्रोजन निकल गए, यहां से छह क्लोरीन लेकर, लेकिन अभी भी यहां पर छह क्लोरीन बचे हैं, तो वो छह क्लोरीन यहां, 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 यहां और यहां अटैच हो जाएंगे। समझ में आई बात मेरे प्यारे बच्चों? इसको बोलते हैं hexa chloro, hexachloro benzene. This is called as hexachlorobenzene, C six C L six. समझ में आई बात आप लोगों को? halogenation क्लियर हुआ क्या? इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी? चलिए ग्रेट। halogenation के बाद हम लोग हमारी सेकेंड केमिकल रिएक्शन की तरफ चलते हैं, that is called as nitration. अगली केमिकल रिएक्शन होती है nitration. अब देखिए nitration कैसे करते हैं। nitration के अंदर आपको लेना पड़ता है एक Benzene का रिंग। Benzene के रिंग का ट्रीटमेंट आपको करना पड़ेगा कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 नाम के एसिड यानी नाइट्रिक एसिड के साथ, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ, in presence of concentrated sulphuric acid. तो यहां पर कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड इस HNO3 में से NO2 को निकालकर, NO2 को निकालकर आपके Benzene रिंग पर चिपका देती है एंड इसको बना देती है आपका नाइट्रोबेंजीन। This becomes nitrobenzene. ठीक है, ये हो गया आपका nitration. nitration के बाद अगली रिएक्शन होती है आपकी sulphonation. sulphonation, अब देखिए sulphonation कैसे काम करेगी। देखिए मैं आपको sulphonation बताता हूं। आपके पास में आ गया यहां पर एक Benzene का रिंग। Benzene के रिंग का ट्रीटमेंट आपने किया कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ, क्योंकि sulphonation करना है तो सल्फ्यूरिक एसिड तो लगेगा। हम्म, क्या बात कर रहे हो सर, लगेगा कि नहीं लगेगा? अरे भैया हंड्रेड परसेंट लगेगा। लेकिन यहां पर एक बात ध्यान रखना, चलो ये मैं आपको इसके मैकेनिज्म में सिखा दूंगा, अभी तो आप जनरल रिएक्शन लिखो। यहां पर Benzene रिंग के ऊपर एस ओ थ्री एच यानी सल्फोनिक ग्रुप लग जाएगा, it becomes benz benz sulphonic acid, it will become benz sulphonic acid. अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं, that is एक नेम रिएक्शन आ रही है, that is Friedel Craft reactions. Friedel Craft reactions. अब फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन भी आपको दो प्रकार की देखने को मिलेगी। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में सबसे पहली रिएक्शन आपको जो देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी Friedel Craft alkylation. Friedel Craft alkylation. अब फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन कैसे काम करती है, देखो ध्यान से समझना। आपके पास में एक Benzene का रिंग आ जाएगा, इस Benzene के रिंग का ट्रीटमेंट आप सी एच थ्री सी एल के साथ करेंगे in presence of a catalyst anhydrous A L C L three. तो यहां पर क्या होगा, यहां का Cl यहां के H को लेकर HCl बन के बाहर हो जाएगा, राइट। और अब यहां पर क्या हुआ, यहां का क्योंकि हाइड्रोजन इसके क्लोरीन के साथ HCl बन के बाहर हो गया, यहां पर लग जाएगा CH3, ये बन गया तुम्हारा अल्काइल ग्रुप। यानी Benzene रिंग के ऊपर एक अल्काइल ग्रुप का जाकर जुड़ जाना इज कॉल्ड एज अल्काइलेशन। समझ में आ गई बात आप लोगों को? अल्काइलेशन को आप ऐसे भी कर सकते हो, मतलब केवल CH3 नहीं, यहां पर और भी बहुत सारी चीजें हो सकती है, लाइक CH3 CH2Cl। जब आप उसका ट्रीटमेंट एनहाइड्रस लाइक चलो FeCl3 ले लो, तो यहां पर आपको वही सेम केस होता हुआ दिखाई देगा। यहां से H, यहां से Cl के साथ HCl बनके बाहर, और यहां पर अटैच हो जाएगा CH2 CH3। यह है आपका मिथाइल Benzene, यह है आपका मिथाइल Benzene, यह है आपका इथाइल Benzene. समझ में आया कॉन्सेप्ट? अल्काइलेशन के बाद आप लोगों को यहां पर असाइलेशन भी देखने को मिल सकता है। You will observe acylation also. अब असाइलेशन के अंदर क्या होगा प्यारे बच्चों, असाइल ग्रुप जोड़ना पड़ेगा। असाइल ग्रुप यानी वही तुम्हारा जिसके प्रीफिक्स और सॉरी सफिक्स में आप ऑयल हेलाइड लगाते हो, O Y L halide. Sir कैसा दिखता है जरा दिखाओ। देखो ये दिखता है C H three C double bond O C L, हो गया ना ये तुम्हारा इथे।
इथेनॉइल क्लोराइड, इथेनॉइल क्लोराइड हो गया ना, इथेनॉइल क्लोराइड। तो जब आप इसका ट्रीटमेंट एनहाइड्रस AlCl3 के साथ करोगे तो वापस से Benzene में से एक हाइड्रोजन इसके Cl को लेकर HCl बन के बाहर हो जाएगा और ये तुमको एक एरोमेटिक ईस्टर बनाकर देगा। इस कंपाउंड को बोलते हैं एसीटोफिनॉन। अगर आप लोगों को याद हो तो इसको एसीटोफिनॉन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, कोई परेशानी, कोई दिक्कत किसी भी तरीके की? ठीक है। इनफैक्ट यहां पर असाइलेशन के लिए आप एक कंपाउंड का और इस्तेमाल कर सकते हैं, दैट इज एसिड एनहाइड्राइड। जैसे कि आपके पास में है C H three C double bond O O C double bond O C H three, इसको बोलेंगे इथेनॉइक एनहाइड्राइड, इथेनॉइक एनहाइड्राइड। इसके लिए भी आप यहां पर कैटलिस्ट वही एनहाइड्रस AlCl3 का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा, ये इस तरीके से टूट जाएगा, यहां से जो हाइड्रोजन निकलेगा वो हाइड्रोजन इसके साथ कंबाइन होकर बना लेगा C H three C double bond O O H, यानी ये आपका एसिटिक एसिड बन के केमिकल रिएक्शन से एलिमिनेट हो गया। और अब यहां पर क्या बचा, यहां पर बचा Benzene का रिंग, इससे जुड़ गया सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री, तो ये वापस से आपका ऊपर जैसा एसिटोफिनॉन बन गया। तो ये हो गया आपका असाइलेशन। तो गाइस इस तरीके से आपके इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन काम करते हैं। अब जरा इसके मैकेनिज्म की तरफ चलते हैं, इस रिएक्शंस के थोड़ा हम इसका मैकेनिज्म समझने की कोशिश करते हैं। देखिए मैकेनिज्म में सबसे पहले आप एक बात बताओ, रिएक्शन का नाम क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो यहां पर सबसे पहले हम लोगों को हमारा इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करते आना चाहिए कि किस प्रकार इलेक्ट्रोफाइल का यहां पर जनरेशन हो रहा है, इलेक्ट्रोफाइल किस तरीके से बन रहा है। तो आपने यहां पर एक बात नोटिस करी होगी, आपने यहां पर एक बात नोटिस करी होगी कि मान लो अगर आप यहां पर क्लोरीन ले रहे हो halogenation में, मान लो आप यहां पर मिथाइल क्लोराइड ले रहे हो friedel craft alkylation में, मान लो आप यहां पर इथेनॉइल क्लोराइड ले रहे हो friedel craft acylation के लिए। आप ये तीन स्टार्टिंग मटेरियल लेट्स इमेजिन ले रहे हो। अब यहां पर आप क्या कर रहे हो, आप यहां पर जरा पेज पलटा कर देखो, आपने इन सभी केसेस में anhydrous AlCl3, anhydrous AlCl3, Anhydrous AlCl3, anhydrous FeCl3, आपने ये चूज किया। आप देखो halogenation में anhydrous AlCl3, anhydrous AlCl3, anhydrous AlCl3, आपने ये anhydrous AlCl3, anhydrous FeBr3, anhydrous FeCl3, FeBr3, आपने ये क्यों चूज करे? आपने ये एज अ कैटलिस्ट क्यों चूज करे? क्योंकि बेटा ये सारे के सारे because they are electron deficient molecules. Valence bond theory में पढ़ा था, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल्स हैं ये सब, because, because they have incomplete, because they have incomplete octet. इनमें से सबका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, देयरफॉर ये सारे के सारे बन जाते हैं लुईस एसिड। लुईस एसिड का मतलब होता है जो इलेक्ट्रॉन पेयर, इलेक्ट्रॉन पेयर बोल लो या आप लोन पेयर बोल लो, ये लोन पेयर या इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर होते हैं। दे आर लोन पेयर और इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर होते हैं। तो ये देखो कैटलिस्ट किस तरीके से काम करेंगे, बड़ा मजा आएगा देख के। यहां पर आपके पास में AlCl3 है, AlCl3। अब यहां पर क्या होगा, ये कैटलिस्ट हेलोजन के पास बोलेगा है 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 इलेक्ट्रॉन दो, इलेक्ट्रॉन दो। तो यहां पर क्या होगा, ये इस प्रकार से हेटेरोलिसिस करेगा। ये इस प्रकार से क्या करेगा, हेट्रोलिसिस करेगा। और हेट्रोलिसिस करने के साथ साथ ये क्लोरीन अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखेगा, लेकिन ये पड़ोसी वाले क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन उठाकर इसको इस प्रकार से डोनेट कर देगा। तो यहां पर ये वाला क्लोरीन एक पॉजिटिव चार्ज लेकर घूमता फिरेगा क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन तो इसको दे दिया है। और अब ये वाला क्लोरीन आप देखो इसके पास Cl है, Cl है, Cl है, यानी इस क्लोरीन के, सॉरी इस एल्यूमिनियम के पास में जो तीन इलेक्ट्रॉन थे, एल्यूमिनियम के आउटर मोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वन, टू एंड थ्री, ये तीन इलेक्ट्रॉन एल्यूमिनियम के पास है। अब ये जो चौथा क्लोरीन आया, ये क्लोरीन ने ये इलेक्ट्रॉन अपने पास रखा, ये इलेक्ट्रॉन अपने पास रखा, तो टेक्निकली ये इसका लोन पेयर हो गया। तो ये क्लोरीन अपने वाले लोन पेयर को इसको इस प्रकार से डोनेट करके कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना लेता है। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि आपके एल्यूमिनियम का ऑक्टेट अभी टेम्पररीली पूरा हो गया। इसीलिए इस कॉम्प्लेक्स को AlCl4 नेगेटिव कॉम्प्लेक्स बोला जाता है।
इस कॉम्प्लेक्स को क्या बोला जाता है? A L C L four negative complex, A L C L four negative complex बन गया आपका, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? जिसके पास पॉजिटिव चार्ज हो, जिसको इलेक्ट्रॉन पसंद हो। इलेक्ट्रोफाइल का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रॉन एंड फाइल मतलब लविंग, यानी इलेक्ट्रोफाइल यानी इलेक्ट्रॉन लविंग नेचर के होते हैं। ठीक उसी प्रकार यहां पर भी केस होगा। यहां पर भी अगर मान लो आप A L C L three ले लेते हो तो ये भी इस प्रकार से हेटेरोलेटिकली टूटेगा, क्लोरीन अपना लोन पेयर इसको दे देगा, तो ये बन जाएगा सी एच थ्री पॉजिटिव, बन गया आपका इलेक्ट्रोफाइल। और ये A L C L four negative बन के रिएक्शन मीडियम में घूमने लगेगा। मान लो आप यहां पर A L C L three नहीं, मान लो आप यहां पर F E C L three ले लेते हो, भाई उसका भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, यहां भी आपके आयरन का ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो ये यहां पर इस तरीके से हेटेरोलेटिकली टूट जाएगा, ये Cl इसको डोनेट हो जाएगा, तो यहां हमें मिल जाएगा C H three C double bond O positive charge, ये बन गया आपका इलेक्ट्रोफाइल, और ये F E C L four negative बन के टेम्पररी रिएक्शन मीडियम में घूमेगा। समझ में आ गई बात सब लोगों को? समझ में आ गई सब लोगों को बात? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम? अच्छा, अभी मैं और इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना सिखा रहा हूं आपको। अब आप देखो यहां पर अगर मान लीजिए आपके पास में क्या आ गया, क्या आ गया, मान लो तुम्हारे पास में यहां पर nitration आ गया, तो nitration में आप लोग इस्तेमाल करते हो एच एन ओ थ्री, तो आपका एच एन ओ थ्री कुछ ऐसा नजर आता है मुझे, नहीं, एच एन ओ थ्री, ये एच एन ओ थ्री आपका ऐसा दिखाई देता है, एच एन ओ थ्री। जब एच एन ओ थ्री के सामने एच टू एस ओ फोर आता है, आपने वहां पर nitration के अंदर जरा पेज पलटा के देखो, आपने यहां पर nitration के अंदर जरा पेज पलटा के देखो आप खुद ही, nitration के अंदर आपने concentrated H N O three with concentrated H two S O four लिया है। तो अब ये एच टू एस ओ फोर क्यों लिया है? एच टू एस ओ फोर यहां पर कैटलिस्ट का काम कर रहा है। देखो ये क्या करेगा, एच टू एस ओ फोर यहां से इस हाइड्रोजन को भगा देगा, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, ये वाला ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखेगा, लेकिन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को यहां से भगा देगा। तो अब हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन यहां पर पॉजिटिव चार्ज लेकर घूमेगा, तो ये ऑक्सीजन आकर इस पर अटैक कर देगा नाइट्रो ग्रुप का। तो यहां पर तुम्हारा नाइट्रोजन एक ऑक्सीजन, इससे डबल बॉन्ड ओ, ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पर एक लोन पेयर, एक हाइड्रोजन ये वाला जिसको इसने अपना लोन पेयर दिया है वो जुड़ गया, एक हाइड्रोजन पहले से अटैच्ड था, अब इस ऑक्सीजन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, और यहां पर आपका ये H S O four negative बनके ये आराम से घूम रहा है। सल्फ्यूरिक एसिड आराम से मजे ले रहा है, अपनी लाइफ अच्छा नहीं लाइफ जी रहा है, उसको कोई टेंशन नहीं। अब यहां पर ये ऑक्सीजन बोलेगा ए, मेरे से तो मिस्टेक हो गई, मेरे से तो मिस्टेक हो गई, अब मैं क्या करूं, क्योंकि मैं तो कभी पॉजिटिव चार्ज लेके रह ही नहीं सकता जिंदा, मेरे को तो नेगेटिव चार्ज चाहिए। तो अब सब बोलेंगे भाई तूने क्या करा, तूने तेरा लोन पेयर इस हाइड्रोजन को देके गलती करी, अब तू तेरा लोन पेयर वापस ले ले। तो अब ये ऑक्सीजन बोलेगा अरे यार मैंने अभी अभी तो इस हाइड्रोजन से रिश्ता जोड़ा है, किस मुंह से इसके बम पे लात मारूं, मैं इसको नहीं भगा सकता, अभी तो आया है। तो लोग बोलेंगे इस हाइड्रोजन को भगा दे। तो फिर ऑक्सीजन बोलेगा कि अगर मुझे इस हाइड्रोजन को भगाना होता तो मैं ये हाइड्रोजन लाता ही नहीं कभी। भाई एक हाइड्रोजन को लाने के लिए मैं दूसरे हाइड्रोजन को थोड़ी निकालूंगा। मतलब इमेजिन करो मैं समोसा खा रहा हूं तो मेरी प्लेट में जो समोसा है मैं वो ही खा लूंगा। भाई वो समोसा उतना ही बड़ा है, उतना ही गर्म है, उतना ही टेस्टी है, उतना ही क्वालिटी वाइज अच्छा है, तो मैं वो अच्छा समोसा हटा के दूसरा अच्छा समोसा प्लेट में क्यों लूंगा? बात समझ में आ रही है? तो ये ऑक्सीजन बोलेगा नहीं यार मैं इस हाइड्रोजन को भी नहीं भगा सकता। तो लोग बोलेंगे ठीक है नाइट्रोजन को भगा दे, क्योंकि वैसे भी तू नाइट्रोजन के मुकाबले ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो बस अब क्या होगा, ये ऑक्सीजन इस नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन पेयर को अपने पास लेकर अपने दो लोन पेयर रिवाइव करके अपने वाटर को बाहर निकाल देता है, और यहां पर बचता है N, यहां पर बचता है आपका नाइट्रोजन विथ टू ऑक्सीजन्स, और नाइट्रोजन के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि नाइट्रोजन का ये वाला इलेक्ट्रॉन ये पड़ोसी ऑक्सीजन ले गया, तो बन गया आपका नाइट्रो ग्रुप, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? हो गया, आ गया मजा। अरे वाह सर बढ़िया मजा आ गया, नाइट्रो ग्रुप भी हमें क्रिएट करना आ गया। अब sulphonation में चलते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा था sulphonation के अंदर आपने कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 use किया, लेकिन वहां मैं कुछ बोलते बोलते रह गया था, वो मैं आपको बताता हूं क्या बोलते बोलते रह गया था। वहां पर मैं आपको यह बोलना चाह रहा था कि आपको actually two moles of sulphuric acid यहां पर चूज करना है। आई I mean mean, आपको यहां पर कैटलिस्ट के तौर पर एक नहीं बल्कि एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को रिएक्ट कराने के लिए दो मॉलिक्यूल सल्फ्यूरिक एसिड के लगेंगे। अब यहां पर क्या होगा देखना, ऑब्वियस सी बात है ये एसिड की तरह बिहेव करके अपने एक हाइड्रोजन के बम पे लात मार देगा। तो ये ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखेगा, ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी अपनी ओर खींच लेगा।
खींच लेगा प्यारे बच्चों। अब ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन खींच जाने के बाद ये हाइड्रोजन बन गया पॉजिटिव, तो ये पड़ोस वाले H2SO4 का ऑक्सीजन बोलेगा चिंता मत कर, तू मेरे पास आ जा। तो अब यहां पर ये HSO4 नेगेटिव बन के घूमने लगेगा। अब ये HSO4 गया तेल लेने, इससे हमको कोई लेना देना नहीं है। अब यहां पर क्या सिचुएशन बनी, H O S double bond O double bond O O। अब ये ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर इस हाइड्रोजन को दे दिया, तो ये वो हाइड्रोजन आकर जुड़ गया, ये वाला, ये हाइड्रोजन एक उससे पहले से जुड़ा हुआ था, एक लोन पेयर पहले से था, और अब इस ऑक्सीजन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब सिचुएशन समझ में ही क्या हुई, अब फिर ये वाला ऑक्सीजन रोने लगेगा, ए, मेरे से तो गलती हो गई, मेरे पे तो पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो लोग बोलेंगे हाइड्रोजन को भगा दे, तो ये ऑक्सीजन बोलेगा यार ये हाइड्रोजन को तो मैंने अभी अभी जोड़ा, इसको मैं कैसे भगाऊं। तो लोग बोलेंगे ये हाइड्रोजन को भगा दे, तो ये ऑक्सीजन बोलेगा यार ये हाइड्रोजन को रखने के लिए मैं इसको थोड़ी भगाऊंगा। तो लोग बोलेंगे भाई सल्फर को भगा दे, तू सल्फर से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये बोलेगा हाँ गुड आइडिया। तो ये वाटर बन के बाहर हो जाएगा, और यहां पर सल्फर, सल्फर का क्योंकि ये वाला इलेक्ट्रॉन अब ये ऑक्सीजन अपने साथ लेके जा चुका है, सल्फर पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। सल्फर के पास में तीन ऑक्सीजन है इसलिए SO3 और एक हाइड्रोजन है इसलिए H, ये बन गया तुम्हारा SO3H इलेक्ट्रोफाइल। समझ में आई बात? यहां पर आप देखो आपने sulphonation में, आप लोगों ने sulphonation में यही किया है, SO3H ग्रुप को जोड़ा है, तो आपको SO3H ग्रुप जनरेट करते आ गया। तो अब हम लोगों को लगभग सारे इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करते आ गए। हमने SO3H जनरेट कर दिया sulphonation का, nitration का भी हमने जनरेट कर दिया, हमने यहां पर acylation, Friedel Craft acylation generate कर लिया, friedel craft alkylation जनरेट कर लिया, और हमने यहां पर halogenation का हेलोजन भी जनरेट कर लिया। तो इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना आने के बाद अब हम लोग चलते हैं कि ये इलेक्ट्रोफाइल रिंग के अंदर कैसे जाकर अटैक करेगा और कैसे पहले से मौजूद इलेक्ट्रोफाइल को यहां से ये रिप्लेस करेगा। यानी हम लोग हेडिंग डालेंगे formation of carbocation, formation of carbocation, formation of carbocation on arenes. अभी मैंने आपको सिखाया था ना पिछले लेक्चर में कि Aromatic hydrocarbon को अरीन्स भी बोलते हैं। तो देखिए अभी काम कैसे करेगा। अब आपके जब Benzene रिंग को, अब आप लोग जब आपके Benzene के रिंग को ध्यान से देखोगे तो आपके Benzene के रिंग में यहां पर आपको ऑलरेडी एक हाइड्रोजन कनेक्टेड दिखेगा। अच्छा, हाइड्रोजन भी एक प्रकार का इलेक्ट्रोफाइल है। आपको मालूम है हाइड्रोजन को अगर कोई कंपाउंड अपने से अलग करता है तो वो हमेशा बेचारा गरीब H प्लस के फॉर्म में घूमता है। तो हाइड्रोजन यहां पर पहले से एक अवेलेबल इलेक्ट्रोफाइल है, यहां पर भी एक हाइड्रोजन होगा, अब ये इलेक्ट्रोफाइल एनवायरनमेंट में घूमता घूमता आया। अब ये इलेक्ट्रोफाइल कौन हो सकता है, यहां पर आप लिख लो अगर आपको लिखना हो तो। इलेक्ट्रोफाइल आपका यहां पर Cl पॉजिटिव हो सकता है, NO2 पॉजिटिव हो सकता है, देन आपका CH3 पॉजिटिव हो सकता है, देन आपका CH3 C double bond O positive हो सकता है, देन उसके बाद तुम्हारा ये क्या हो सकता है, HSO3 पॉजिटिव हो सकता है, एक्सेट्रा। ये बहुत सारे इलेक्ट्रोफाइल हो सकते हैं, जो इलेक्ट्रोफाइल की इच्छा होगी वो यहां आएगा। अब इलेक्ट्रोफाइल बोलेगा जोड़ो मियां हमको, भाई साहब हमको जोड़ो, हमको तो मजा आएगा, जुड़ना है हमको तो, जोड़ो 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 जोड़ो। तो ये वाला कार्बन बोलेगा ठीक है, मतलब आप कोई सा भी कार्बन यहां पे ले सकते हो, you can choose any of the carbon. अभी के लिए मैं ये कार्बन चूज कर रहा हूं। तो ये कार्बन बोलेगा ठीक है आओ, हवेली पे आए हो तो तुमको जोड़ लेते हैं हम। तो ये कार्बन बोलेगा देख मेरा ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है पाई इलेक्ट्रॉन, ये मैं तेरे को दे सकता हूं, लेकिन बदमाश इतना है ये कार्बन, ये अपना इलेक्ट्रॉन ना देते हुए अपने पास वाला जो कार्बन है, अपने पास वाला जो कार्बन है, या एक काम करता हूं थोड़ा सा उसको और बेटर तरीके से अगर मैं आपको अंडरस्टैंडिंग दूं तो आपको और ज्यादा मजा आएगा। देखो हम ये डबल बॉन्ड को इधर कर देते हैं, इधर कर देते हैं और इधर कर देते हैं। तो अब क्या होगा, ये वाला कार्बन बोलेगा कि मैं तेरे को इलेक्ट्रॉन दूंगा, तेरे इस पॉजिटिव नेचर को खत्म करूंगा। लेकिन ये कार्बन क्या करता है, अपना पास वाला जो कार्बन है, इसके पास वाला जो कार्बन है उसके साथ में इसने डबल बॉन्ड बना रखा है। तो ये कार्बन क्या करेगा, अपना ये इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखेगा, लेकिन ये वाला इलेक्ट्रॉन उठाकर इस इलेक्ट्रोफाइल को दे देगा। तो यहां पर आपको सिचुएशन क्या होती हुई दिखाई देगी कि यहां पर आपकी Benzene की रिंग है, यहां पर आपका हाइड्रोजन पहले से लगा है, लेकिन अब यहां पर एक पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया। पॉजिटिव चार्ज क्यों क्रिएट हो गया? यहां पर आपका पॉजिटिव चार्ज क्यों क्रिएट हो गया? यहां पर पॉजिटिव चार्ज इसलिए क्रिएट हो गया क्योंकि ये वाले कार्बन का इलेक्ट्रॉन हमने अभी-अभी इस वाले इलेक्ट्रोफाइल को प्रोड्यूस कर दिया है, और ये कार्बन का हाइड्रोजन तो साला पहले से जुड़ा हुआ है, मतलब ये कार्बन के तो बल्ले बल्ले हो गए। ये कार्बन ने एक सिंगल बॉन्ड इस कार्बन से, एक सिंगल बॉन्ड इस कार्बन से, एक सिंगल बॉन्ड इस इलेक्ट्रोफाइल से और एक सिंगल बॉन्ड इस हाइड्रोजन से बना दिया, और यहां पर आ गया एक पॉजिटिव चार्ज। क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? क्या आप लोगों को यह बात समझ में आई? इसको बोलते हैं सिग्मा कॉम्प्लेक्स या एरिनियम आयन। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सिग्मा कॉम्प्लेक्स सिग्मा कॉम्प्लेक्स या एरीनियम, एरीनियम आयन, या इसको एरीन कैटायन भी बोला जा सकता है। क्या बात समझ में आई? अब देखो प्रॉब्लम यह हो रही है कि ये कार्बन अगर चाहे तो इस हाइड्रोजन को बम पे लात मार के भगा सकता है और इसका इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींच सकता है, लेकिन हम ये नहीं चाहते। हम क्या चाहते हैं, हम करना चाहते हैं इलेक्ट्रोफिलिक, यहां पर हम क्या कर रहे हैं टेक्निकली, हम यहां पर कर रहे हैं electrophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction. Technically हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं, हम लोग इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं। इसका मतलब ये जो नया वाला इलेक्ट्रोफाइल आकर जुड़ा है, ये इलेक्ट्रोफाइल इस पुराने वाले इलेक्ट्रोफाइल को रिप्लेस करे। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, एक नया इलेक्ट्रोफाइल पुराने इलेक्ट्रोफाइल को रिप्लेस करे और उसकी जगह जाकर बैठे। तो हम ये नहीं चाहते कि ये हाइड्रोजन बाहर निकले, हम चाहते हैं कि ये वाला हाइड्रोजन बाहर निकले। तो अब इस हाइड्रोजन के कार्बन पर क्योंकि पॉजिटिव चार्ज आ गया है, तो हमें इस रिंग को स्टेबलाइज करना होगा, इस रिंग का स्टेबलाइजेशन देखना होगा, अदरवाइज गलत हाइड्रोजन बलि चढ़ जाएगा। हमें इस हाइड्रोजन को बाहर निकालना है। तो स्टेबलाइजेशन के लिए यहां पर रेजोनेंस काम करने लगेगा। रेजोनेंस मैं आपको सिखा चुका हूं पिछले चैप्टर में। यहां पर क्या होगा, यहां पर देखिए आपके इस Benzene के रिंग को सब ध्यान से देखेंगे। अभी टेक्निकली यहां पर एक प्लस चार्ज है, यहां पर आपका ई और यहां पर आपका एच जुड़ा हुआ है, और ये थोड़ा सा इसको अपन उठा के अंदर कर देते हैं, और यहां पर आपका एच है। अब यहां डबल बॉन्ड है और यहां डबल बॉन्ड है। तो अब क्या होगा अगले केस में, इस पॉजिटिव चार्ज को प्रोटेक्ट करने के लिए इसके पास वाला कार्बन और इसके पास वाला कार्बन अपना डबल बॉन्ड तोड़ेंगे, और ये कार्बन अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखेगा, लेकिन पास वाले कार्बन का ये इलेक्ट्रॉन उठा के इसको दे देगा। अब यहां पर आपका ई जुड़ा हुआ है, यहां पर आपका आर जुड़ा हुआ है, यहां पर आपका एच है। अब यहां पर बन गया डबल बॉन्ड, मतलब ये कार्बन स्टेबलाइज हो गया, यानी ये हाइड्रोजन जो निकलने वाला था ये बाल बाल बच गया। लेकिन इस चक्कर में अब ये वाले कार्बन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, अब ये वाले कार्बन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब ये कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आने की वजह से इसके हाइड्रोजन की वाट लग सकती है, तो जल्दी से हमें इसको बचाना होगा। तो इसको बचाने के लिए जल्दी से ये पास वाला कार्बन एक्शन मोड में आ जाएगा, और ये वाला कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन को तो अपने पास रखेगा, इसके पास वाले ये वाले कार्बन के इस पाई इलेक्ट्रॉन को जो डबल बॉन्ड बनाने में उसने यूज किया है वो उठाकर इसको दे देगा।
तो अब आपको सिचुएशन ऐसी लगने लगेगी, ये ई यहां पर है, आर यहां पर है, ये एच तो बढ़िया सेट है, अब यहां डबल बॉन्ड आ जाएगा, मतलब ये वाले कार्बन का जो पॉजिटिव चार्ज था ये खत्म हो गया और अब आपका पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया। समझ में आई आपको? अब आपका पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया, पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी। तो अब क्या होगा, अब जब ये पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया तो अब ये वाले कार्बन को समझ में आने लगेगा कि यार मेरे से बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई, मैंने एक नए इलेक्ट्रोफाइल को तो खुद से जोड़ लिया, मैंने एक नए इलेक्ट्रोफाइल को तो खुद से जोड़ दिया, लेकिन इस पुराने इलेक्ट्रोफाइल को मैं निकाल नहीं पाया। तो अब ये क्या करेगा, अब ये इस इलेक्ट्रोफाइल के इस H plus को यहां से देगा बम पे लात और इसको जोड़ देगा अंदर खुद से। समझ में आई बात आप लोगों को? तो ये रिंग देखो रेजोनेंस करके स्टेबलाइज हो गई और यहां से आपका H plus बाहर हो गया, यानी एक नए इलेक्ट्रोफाइल ने उसी कार्बन पे मौजूद पुराने इलेक्ट्रोफाइल को रिप्लेस कर दिया। क्या आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया? क्या आप लोगों को यह कॉन्सेप्ट समझ में आया? और यहां पर आप लोगों ने क्या देखा, यहां पर आप लोगों ने देखा रेजोनेंस होते हुए, तो यहां पर आपको रेजोनेंस का structure number one, structure number two and structure number three याद रखना है कि आपके इस एरीन कैटायन को, एरिनियम आयन को या सिग्मा कॉम्प्लेक्स को कौन स्टेबलाइज करता है, रेजोनेंस। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? देखो जरा इसको, ठीक है। अब यहां पर स्टेप नंबर थ्री के अंदर रिमूवल ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा। अब ये एक्चुअली देखिए रिमूवल ऑफ प्रोटॉन कैसे होगा, रिमूवल ऑफ प्रोटॉन कैसे होगा, यहां पर तो मैंने आपको रेजोनेंस में बता दिया, बट एक्चुअली सिचुएशन क्या बनेगी देखना आप लोग। ये आपका Benzene का रिंग है और अंदर ये रेजोनेंस चल रहा है, पॉजिटिव चार्ज अंदर घूम रहा है, पॉजिटिव चार्ज अंदर घूम रहा है। कभी पॉजिटिव चार्ज यहां देखने मिल रहा होगा आपको, कभी पॉजिटिव चार्ज यहां देखने मिल रहा होगा आपको, तो कभी पॉजिटिव चार्ज यहां देखने मिल रहा होगा आपको, यानी रेजोनेंस चले जा रहा है। तो अभी हम लोगों को रेजोनेंस से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अभी यहां पर हमारा ये ई जुड़ा हुआ है और यहां पर अपना एच जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब यहां पर इसके सामने वो A L C L four complex आ सकता है। अब ये A L C L four complex क्या है भाई, ये तो टेक्निकली मजेदार चीज थोड़ी है, ये तो है तो अनस्टेबल भाई, बना तो ये इस क्लोरीन के लोन पेयर को लेकर ही है ना। तो अब जैसे इस रिंग के अंदर, जैसे वो रिंग के सामने ये कैटलिस्ट आता है, ये रिंग में इस हाइड्रोजन के पास वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, यानी ये सब चीजें एक साथ हो रही होती है। तो जैसे इस पर्टिकुलर कंडीशन में इनके सामने A L C L four negative आएगा, ये कार्बन इस हाइड्रोजन के बम पे लात मार के इसको बाहर निकाल देगा इन टर्म्स ऑफ प्रोटॉन, और इस प्रोटॉन को सपोर्ट करने के लिए ये वाला क्लोरीन अपना बॉन्ड ऐसा तोड़ देगा, ये हाइड्रोजन यहां से टूट जाएगा और ये क्लोरीन जाकर इस हाइड्रोजन पर अटैक करेगा और इसको बना लेगा HCl। HCl बनने के बाद अब आपकी जो Benzene की रिंग है उसमें रेजोनेंस खत्म हो जाएगा, प्रोटॉन को सपोर्ट करने वाला और इलेक्ट्रोफाइल जुड़ जाएगा, और आपका जो कैटलिस्ट है AlCl3, ये catalyst as it is reaction से बाहर आ जाएगा ताकि फिर एक नया इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करने जा सके। समझ में आई बात आप लोगों को? समझ में आई बात आप लोगों को? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? जैसे nitration वाले केस में क्या होता है, nitration वाले केस में क्या होता है, यहां पर एक नया इलेक्ट्रोफाइल NO2 जुड़ गया, यहां पर हाइड्रोजन पहले से है और यहां पर रिंग के अंदर वो रेजोनेंस चल रहा है, पॉजिटिव चार्ज घुमाया जा रहा है, कभी यहां कभी यहां कभी यहां, तो उसके सामने आपका वो वाला कैटलिस्ट HSO4 negative आ जाता है। ये देखो अभी हमने यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल जनरेट किया था ना, ये देखो ये HSO4 negative बाहर आ गया था और ये यहां से आपका NO2 positive बाहर आ गया था और एक वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो गया, NO2 positive मिल गया और HSO4 negative बच गया। तो ये HSO4 negative या आपके sulphonation के अंदर, ये sulphonation वाली थी जिसमें दो सल्फ्यूरिक एसिड लिए थे, ये आपकी nitration वाला था जिसमें हमने इलेक्ट्रोफाइल nitration के अंदर नाइट्रो जनरेट किया था, यहां पर भी HSO4 negative है, तो यहां पर आपका HSO4 negative आएगा। HSO4 negative यहां से हाइड्रोजन को तोड़ेगा और खुद से जोड़ेगा और वापस से बन जाएगा H2SO4 और यहां पर आपको मिल जाएगा आपका नाइट्रोबेंजीन। आ गई बात समझ में? तो यहां पर आप इलेक्ट्रोफाइल ई कर दो और यहां वाले केस में ये जो आपका इलेक्ट्रोफाइल है it can be NO2 और it can be HSO3, sulphonation या nitration में से ये कुछ भी हो सकता है। तो इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों ये रिंग आपकी काम करती है, कोई परेशानी इसके अंदर? ठीक है, चलिए तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को पूरा कंप्लीट करने के बाद अब हम लोग चलते हैं हमारे सेकेंड टाइप की केमिकल रिएक्शन की तरफ, that is called as addition reaction. Addition reaction, addition reaction, addition reaction में सबसे पहली जो रिएक्शन होने वाली है that is called as addition of hydrogen. Addition of hydrogen, addition of hydrogen. अब आप यहां पर देखो, जब आपके Benzene के रिंग से आप लोग थ्री मोल्स ऑफ हाइड्रोजन को ऐड कर दोगे in presence of nickel, platinum या पैलेडियम, भाई ये बहुत अच्छे आपके हाइड्रेट हाइड्रोजिनेशन करने वाले ग्रुप्स है, है ना, इनके पास में खूब हाइड्रोजन होता है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर ये हाइड्रोजन जाएंगे और सब के सब हाइड्रोजन, कितने हाइड्रोजन लिए मैंने? छह, तो एक हाइड्रोजन यहां, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह के छह कार्बन पर जाकर अटैच हो जाएंगे और इसको बना देंगे साइक्लोहेक्सेन। सारा का सारा अनसेचुरेशन यहां से गायब हो जाएगा, सारा का सारा अनसेचुरेशन यहां से गायब हो जाएगा। सिमिलरली अगर मेरे पास में यहां पर Benzene आ जाए, अगर मेरे पास में यहां पर Benzene आ जाए और थ्री मोल्स ऑफ क्लोरीन के प्रेजेंस में अगर मैं 500 केल्विन का टेम्परेचर देके अल्ट्रावायलेट लाइट डाल दूं, तो यहां पर ध्यान रखना, एक छोटा सा बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। जब मैंने halogenation पढ़ाया था ये, तो halogenation में सिक्स मोल्स ऑफ क्लोरीन था, कंडीशन डार्क थी, इन्वायरमेंट ठंडा था और एक लुईस एसिड नाम का कैटलिस्ट था। तब यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन काम हुई है, छह हाइड्रोजन को हटाकर यहां पर नए छह क्लोरीन जुड़ गए थे। लेकिन यहां वाले केस में कंडीशन थोड़ी अलग है। यहां पर मैंने 500 केल्विन यानी यहां पर ठंडा नहीं गर्म टेम्परेचर रखा है, वहां पर डार्कनेस थी, यहां पर अल्ट्रावायलेट लाइट है, मतलब यहां पर सनलाइट है, तो यहां पर कंडीशन अलग होने की वजह से भाई आपके ये छह जो कार्बन है, इन छह के छह कार्बन पर क्लोरीन जुड़ जाएगा, यानी हाइड्रोजन तो पहले से था, यानी यहां पर आपके hydrogen, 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 hydrogen तो पहले से था, लेकिन अब हाइड्रोजन के साथ में क्लोरीन भी जुड़ गया, तो हाइड्रोजन तो दिख ही रहा है हमें, हाइड्रोजन तो दिख ही रहा है, लेकिन साथ में क्लोरीन भी दिख रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे? One comma two comma three comma four comma five comma six hexa chloro cyclopentane, या इसको सिंपल Benzene हेक्साक्लोराइड भी कॉमनली बोला जाता है, इसको Benzene हेक्साक्लोराइड भी बोला जाता है, बी एच सी, तेरी बी एच सी। ठीक है, कोई परेशानी मेरे प्यारे बच्चों को, किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत देख लीजिए। चलिए अगली chemical reaction and the last chemical reaction जो आती है that is combustion. Combustion, अब देखिए कंबशन के लिए आप लोग सब जानते हो कंबशन का मतलब क्या होता है, burning in presence of oxygen, जिसकी वजह से आपको कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी मिलेगी। लेकिन एरोमेटिक कंपाउंड के अंदर थोड़ा सा इसका जनरल फॉर्मूला, जैसे अल्केन के अंदर हमने अलग पढ़ा था, C N H two N plus two plus N moles of oxygen gives N plus one moles of water and N moles of carbon dioxide. यहां पर सिनेरियो थोड़ा अलग है। यहां पर अगर आपके पास में सी एक्स एच वाई टाइप का अगर आपके पास में C X H Y type का अगर आपके पास में कोई एरोमेटिक कंपाउंड है तो उसके लिए आपको X plus Y by four moles of oxygen को डालना पड़ेगा। आपको इससे डाल के इस तरीके से बर्न करना पड़ेगा, तब कहीं जाकर आपको x moles of CO2, वही x moles of CO2 and y by two moles of water दिखाई देगा, and y by two moles of water दिखाई देगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पर सिंपल Benzene रख दूं तो सिंपल Benzene is C six H six, तो यहां पर क्या हो जाएगा six plus six by four moles of oxygen. तो अब आप इसको ऐसा कर लो, सिक्स प्लस सिक्स बाय फोर यानी वन, मैं इसको फोर कर लूं, ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स यानी कि थर्टी बाय फोर यानी टू यानी कि फिफ्टीन, या तो ये आप इसको फिफ्टीन बाय टू लिख दो, ज्यादा बेटर है। It will be written as fifteen by two moles. तो फिफ्टीन बाय टू मोल्स इसको कन्वर्ट करके क्या कर देगा, six moles of CO2 plus six by two यानी थ्री मोल्स ऑफ वाटर। ये आपकी रिएक्शन हो गई, राइट। या अगर आप इसको और सिंप्लीफाई करना चाहते हो तो पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये जाएगा two moles of C six H six plus ये फिफ्टीन का टू इस टू को काट देगा, तो यहां पर केवल बचेगा fifteen moles of O two, twelve moles of CO two and six moles of water. तो ये भी ठीक है। तो इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों आप कंबशन करेंगे। ये एरोमेटिक कंपाउंड्स की लिस्ट है, इसको अच्छे तरीके से ध्यान रख लेना, ठीक है। चलो इतना नोट करो। फिर अब हम लोग चलते हैं कि किस तरीके से आपके Benzene के रिंग के ऊपर हम एक फंक्शनल ग्रुप जैसे क्लोरीन, मिथाइल या नाइट्रो या CHO या COOH या NH2 group लगाते हैं, तो उस वजह से रिंग के ऊपर कहां कहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है, कम होती है, मतलब रिंग को वो एक्टिवेट करता है या डीएक्टिवेट करता है, वो सीखेंगे। एंड कार्सिनोजेनेसिटी, फिर आपका चैप्टर कंप्लीट। नोट करो इतना। चलो तो फिर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हेडिंग डालते हैं directive influence. Directive influence of functional group, directive influence of functional group on mono substituted, on mono substituted benzene. ये इसकी हेडिंग का नाम है या पूरे गांव का नाम है, कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे कि ये इसका नाम है या पूरे गांव का नाम है, है ना। पर चलो ठीक है, directive influence of functional group on the mono substituted benzene. देखो फॉर एग्जाम्पल आपका एक Benzene का रिंग है और इस Benzene के रिंग के ऊपर मेरे पास में लेट से एक ए नाम का फंक्शनल ग्रुप है, एक ए नाम का फंक्शनल ग्रुप है। अब यह देखा गया स्टडीज में कि Benzene की ये वाली पोजीशन और ये वाली पोजीशन ऑर्थो पोजीशन कहलाती है और ये वाली पोजीशन इसकी पैरा पोजीशन कहलाती है। तो ऐसा देखा गया that some of the functional groups, ऐसा देखा गया that some of the functional groups directs, directs the substituents, directs the substituents, substituents towards ortho, towards ortho or para position. It diverts the substituents towards the ortho और पैरा पोजीशन. क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? मतलब कि Benzene रिंग के ऊपर जब मैंने ये ए नाम का सब्स्टिट्यूएंट लगाया तो इस सब्स्टिट्यूएंट ने इस रिंग के अंदर कुछ ऐसा किया, कुछ ऐसा जिसको बोलना चाहिए, अ, इफेक्ट कॉज करा, जिसकी वजह से जो इनकमिंग सब्स्टिट्यूएंट है, जो इनकमिंग सब्स्टिट्यूएंट है लेट से ई, तो ये ई नाम के सब्स्टिट्यूएंट को या तो ये ऑर्थो पोजीशन दिखती है अटैच होने को, या तो वो आकर ये वाली ऑर्थो पोजीशन पे अटैक करता है, या तो वो आकर ये वाले पैरा पोजीशन पे अटैक करता है। तो ऐसे ग्रुप्स को बोलते हैं, ऐसे फंक्शनल ग्रुप्स को बोलते हैं, therefore such functional groups are called as para, are called as para और they are called as ortho, ortho directing groups. इनको या तो ऑर्थो या तो इनको पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप्स बोलते हैं। क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये चीज आप लोगों को क्लियर हुई? तो ए नाम का फंक्शनल ग्रुप यहां पर ऑर्थो या पैरा डायरेक्टिंग है, यानी इनकमिंग एक सब्स्टिट्यूएंट जो आपके Benzene रिंग पर आकर अटैक करना चाहता है उसको या तो ऑर्थो या तो पैरा पोजीशन पर वो डाइवर्ट करना चाहता है। क्या ये चीज समझ में आ गई?
क्या ये चीज समझ में आ गई आप लोगों को? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत, कोई परेशानी? पक्की बात, 100% चीज क्लियर। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपका ये जो फंक्शनल ग्रुप है, लेट से अब आपका यहां पर फंक्शनल ग्रुप है एम नाम का फंक्शनल ग्रुप। अब ये एम नाम का फंक्शनल ग्रुप क्या करता है, ये एम नाम के फंक्शनल ग्रुप आपके न्यूक्लियोफाइल को, सॉरी नॉट न्यूक्लियोफाइल को, आपके इनकमिंग सब्स्टिट्यूएंट को केवल और केवल मेटा पोजीशन पर ही अटैक करने के लिए लायबल रखता है। तो यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल विल, या ऐसा बोलना चाहिए कि such functional groups, such functional groups that directs, that directs the incoming, that directs the incoming substituents, substituents towards meta positions, towards the meta position are called as meta directing, they are called as meta directing groups. ऐसे ग्रुप्स को क्या बोलेंगे, मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स बोलेंगे, है ना। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? एक बात ध्यान रखना कि यहां पर मेजरली, यहां पर majority of the time, majority of the reactions shows this type of product, major this type of product. यानी मेजरली केस में क्या होता है, आपका इनकमिंग सब्स्टिट्यूएंट ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर ही अटैक करता है, मेटा पर बहुत कम अटैक होता है। अब हम समझते हैं कि कौन से फंक्शनल ग्रुप मेटा पे अटैक करेंगे, कौन से फंक्शनल ग्रुप पैरा पे अटैक करवाएंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहला केस हम लोग यहां पर स्टडी करते हैं, ortho and para directing, ortho and para directing, ठीक है प्यारे बच्चों, रेडी? चलो अब यहां पर समझना कि यहां पर ऐसे कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप है जो ये काम कर सकते हैं। एक आपका OH नेगेटिव, क्यों? क्योंकि यहां पर आपके OH के पास में, क्योंकि यहां पर आपके OH के पास में फंक्शनल ग्रुप जो है आपका, इसके पास में लोन पेयर मौजूद है। इसके बाद आपके सारे के सारे हेलोजन्स भी यहां पर आते हैं, क्योंकि हेलोजन के पास में भी लोन पेयर अवेलेबल है। हेलोजन के बाद में आपका कम, कमीन, अरे क्या बोल रहा हूं, कमीन नहीं, सॉरी, कुत्ते नहीं नहीं नहीं, अमाइंस, अमाइंस। अच्छा अमाइंस केवल ये अमाइन तो आपका नॉर्मल अमाइन है, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपके पास में यहां पर एक इस तरीके का सेकेंडरी अमाइन हो। भाई ये आपका प्राइमरी अमाइन हो गया, ये आपका सेकेंडरी अमाइन हो गया। अच्छा यहां पर पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, यहां पर सेकेंडरी अमाइन के साथ साथ आपका यहां पर टर्शरी अमाइन भी तो हो सकता है।
भाई पॉसिबिलिटी होती है ना यहाँ पर टर्शियरी अमाइन की। अच्छा, अमाइंस के बाद में कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं जो नेचुरली लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, वो अपने इलेक्ट्रॉन को रिंग में ट्रांसफर करने का काम करते हैं। तो यहां पर आपके जितने भी मिथाइल ग्रुप हैं या आपके जितने भी अल्काइल ग्रुप्स हैं, they all are electron donating group, ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना चाहते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हो गए। अच्छा, इसके बाद आप देखो आपका ईस्टर ग्रुप ओ सी एच थ्री, भाई यहां पर ये जो बॉन्ड मैंने छोड़ा है, ये बॉन्ड तो आपके Benzene रिंग के लिए है, मतलब आपका Benzene का रिंग आएगा ना इधर, और Benzene के रिंग से ओ सी एच थ्री जुड़ जाएगा। तो ये ओ सी एच थ्री मैंने लिखा है क्योंकि ये ग्रुप में अटैच करना चाह रहा हूं किससे, Benzene की रिंग से। तो ये आपका ईस्टर हो गया, ईस्टर में भी ऑक्सीजन के पास में डबल बॉन्ड है, है ना। अच्छा, उसके बाद में सी डबल बॉन्ड ओ, नहीं, यहां पर अमाइड ग्रुप लगाना है, तो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से कनेक्टेड है C double bond O group. तो यहां पर ये वाला फंक्शनल ग्रुप जो है N C double bond O, और यहां पर आप चलो लगा लो थोड़ी देर के लिए सी एच थ्री, और यहां पर आप लगा लो एच, तो यहां पर आपका Benzene आ गया, ये N H C double bond O C H three, यानी हो गया आपका अमाइड ग्रुप। तो यहां भी देखो ये नाइट्रोजन जो आपके Benzene रिंग से डायरेक्टली कनेक्ट होने वाला है, इसके पास में भी लोन पेयर है, इसके पास में भी लोन पेयर। तो टेक्निकली इतने सारे फंक्शनल ग्रुप्स अगर आपको आपके Benzene के ऊपर लगे हुए दिखते हैं तो ये ऑर्थो या पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं। ये क्या होते हैं, ऑर्थो या पैरा डायरेक्टिंग। अब ये काम कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूं। खैर आपको रेजोनेंस करना आता है, हम लोग इसको ऑलरेडी रेजोनेंस के अंदर देख चुके हैं। अगर आप लोगों को याद हो तो इसके पहले हमने जो नॉर्मल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला चैप्टर पढ़ा था, उस चैप्टर के अंदर आपको मेरे द्वारा पढ़ाया गया था रेजोनेंस वाले फैक्टर के अंदर। याद करो आपको रेजोनेंस पढ़ाया था मैंने, और मैंने कहा था रेजोनेंस दो तरीके का होता है, एक होता है प्लस आर इफेक्ट और एक होता है माइनस आर इफेक्ट. एक होता है प्लस आर इफेक्ट और एक होता है माइनस आर इफेक्ट. तो यहां पर आप लोगों को ये प्लस आर इफेक्ट करते हुए नजर आएंगे, यहां पर ये आपको प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट करते हुए नजर आएंगे। तो कभी भी किसी भी जगह पर अगर रेजोनेंस हो रहा है और उसमें प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट हो रहा है तो उस पर्टिकुलर Benzene रिंग के अंदर ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्रिएट होगी। चलिए आगे बढ़े, देखते हैं। चलो तो यहां पर लेट से, अच्छा एक बात मैं आपको और बता दूं कि इसके पहले आपको हल्का फुल्का आइडिया लगा होगा, ये यहां पर, ये यहां पर देखो पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है, तो यहां पर एक्चुअली माइनस एम या माइनस आर इफेक्ट लगा है।
यहां पर एक्चुअली माइनस एम या माइनस आर इफेक्ट लग रहा है, है ना, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस कर रहा है ना, तो इतना ज्यादा इस पर लोड लेने की हमें जरूरत नहीं है। हम अब यहां पर उसको ठीक से सीख ही रहे हैं, तो सब आप फिर अप्लाई करना, ठीक है। चलिए, तो हम यहां पर एक एग्जाम्पल के साथ चीज को उठाते हैं। लेट से मेरे पास में यहां पर एक Benzene का रिंग है और इस Benzene के रिंग से लेट से मेरे पास में यहां पर एक OH कनेक्टेड है। अब यहां पर देखो एक बात समझना, यहां पर दो बातें ध्यान रखना। पहली बात आपको यह ध्यान रखनी है कि ये वाला जो कार्बन है, Benzene का कार्बन sp2 hybridised है। पूरी दुनिया इस बात को जानती है कि जो कार्बन के पास में डबल बॉन्ड आ जाता है वो कार्बन sp2 hybridised हो जाता है। तो ये कार्बन आपका sp2 hybridised carbon है। अब इस sp2 hybridised carbon की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा हो गई। दूसरा, इस रिंग के अंदर अनसेचुरेशन है, तो यहां पर यह कार्बन इस ऑक्सीजन से लगातार इलेक्ट्रॉन की डिमांड करने लगेगा। ये कार्बन बोलेगा इलेक्ट्रॉन अवेलेबल हो तो जरा पहुंचा दो भैया। तो यहां पर ऑक्सीजन बोलेगा कि तू पागल है क्या, मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट हूं, मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट हूं, तो मैं क्या करूंगा, मैं मेरे इलेक्ट्रॉन को तो मेरे पास रखूंगा, मैं तेरे इलेक्ट्रॉन को भी अपनी ओर खींचने की कोशिश करूंगा। तो यहां पर आप लोगों को इंडक्टिव इफेक्ट भी नजर आएगा, यहां पर आप लोगों को इंडक्टिव इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। Inductive effect is observed, is observed between the oxygen and carbon, where oxygen of OH group and carbon of benzene ring. क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? क्या ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आया कि जो कार्बन है उसके इलेक्ट्रॉन को भी ऑक्सीजन क्या कर रहा है, अपने ओर खींचने की कोशिश कर रहा है, अपने ओर जोर से खींचने की कोशिश कर रहा है। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, बट, बट यहां पर जो रेजोनेंस हो रहा है, बट यहां पर रेजोनेंस प्रीडोमिनेट्स। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर रेजोनेंस प्रीडोमिनेट्स, यानी यहां पर इंडक्टिव इफेक्ट तो ठीक है हो रहा है, ये वाले कार्बन का इलेक्ट्रॉन ये वाला ऑक्सीजन अपनी ओर खींच रहा है, अपने आप को वो पार्शियल नेगेटिव बनाए जा रहा है और इस कार्बन को पार्शियल पॉजिटिव बनाए जा रहा है, ये तो हो रहा है, लेकिन इससे ज्यादा थोड़ा पावरफुल हो जाता है कौन सा इफेक्ट, रेजोनेंस। ठीक है, तो यहां पर रेजोनेंस थोड़ा पावरफुल हो जाएगा, इस वजह से आप लोगों को यहां पर क्या देखने को मिलता है, आप लोगों को यहां पर यह देखने को मिलता है कि ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन को इस कार्बन के ऊपर शिफ्ट कर देगा।
तो अब जैसे इस कार्बन के पास में ये ऑक्सीजन का लोन पेयर आएगा, ऑक्सीजन कार्बन में डबल बॉन्ड बनने लगेगा, तो ये कार्बन इस इलेक्ट्रॉन पेयर को इस पड़ोसी वाले कार्बन पर शिफ्ट कर देता है। तो अब यहां पर आपको क्या देखने को मिलता है, अब आपको यहां पर यह देखने को मिलता है कि ये वाला जो Benzene का रिंग है इसमें आपके ऑक्सीजन के साथ में एक डबल बॉन्ड क्रिएट हो जाता है, केवल एक लोन पेयर बचता है और ऑक्सीजन पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। सिमिलरली इस वाले कार्बन पर एक लोन पेयर के डेवलप हो जाने की वजह से एक नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ठीक है, यहां और यहां डबल बॉन्ड पड़ा हुआ है। अब अगले केस में क्या होगा, अगले केस में ये वाला कार्बन अपना लोन पेयर इस कार्बन पर शिफ्ट करने की कोशिश करेगा ताकि इनके बीच में डबल बॉन्ड बन जाए। तो ये वाले डबल बॉन्ड को इस वाले कार्बन को तोड़ना पड़ेगा, क्योंकि कार्बन एक वक्त में इसके साथ भी डबल बॉन्ड बना ले, इसके साथ भी डबल बॉन्ड बना ले, तो चार बॉन्ड हो गए। फिर इससे जो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है उसका क्या, एक कार्बन एक वक्त पे पांच बॉन्ड थोड़ी बना सकता है। तो फिर ये कार्बन को अपने ये वाले डबल बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा। तो अब इस वजह से क्या होगा, तो अब इस वजह से यहां पर आपका जो Benzene का रिंग है, यहां डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहां पर आपका लोन पेयर बच जाएगा। और यहां पर जो आपका OH है, एक लोन पेयर और एक पॉजिटिव चार्ज लेकर, वो तो है ही अपनी जगह पर। अब क्या होगा, अब अगले केस में ये वाला कार्बन अपना लोन पेयर इस वाले कार्बन को देने की कोशिश करेगा, बोलेगा आओ डबल बॉन्ड बनाए। तो इस डबल बॉन्ड को बनाने के लिए ये वाले कार्बन को अपना लोन पेयर इस वाले कार्बन पर शिफ्ट करना पड़ेगा। और अल्टीमेटली यहां पर आप लोगों को Benzene के रिंग में यहां डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड मिलेगा, लेकिन अब लोन पेयर इस कार्बन पर शिफ्ट हो गया, ये OH जैसा था वैसा ही रहने वाला है। एंड अल्टीमेटली एंड अल्टीमेटली क्या होगा, ये लोन पेयर इधर शिफ्ट हो जाएगा इस कार्बन पर और ये इस कार्बन पर इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो यहां पर डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड, यहां आ गया OH, ये इसके वापस दो लोन पेयर हो गए। तो ये रेजोनेंस आपको होता हुआ नजर आएगा। अब आप जरा यहां पर स्ट्रक्चर नंबर वन, स्ट्रक्चर नंबर टू और स्ट्रक्चर नंबर थ्री, इसके तीन कैनोनिकल स्ट्रक्चर को जरा ध्यान से देखिए। पहले वाले केस में आपको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दिखाई दे रही है, your electron density, electron density is on ortho position. आप देखो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ऑर्थो पोजीशन पर कितनी ज्यादा बढ़ गई। तो अब जब इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल कौन, जिसको इलेक्ट्रॉन की बहुत ज्यादा जरूरत है, वो इलेक्ट्रोफाइल ढूंढेगा रिंग में, बोलेगा अरे ऑर्थो पोजीशन पर लोन पेयर, बाबू भैया नेगेटिव चार्ज ही नेगेटिव चार्ज होगा, तो इलेक्ट्रोफाइल आकर दौड़ के ऑर्थो पोजीशन पे अटैक करेगा।
तो पहले केस में ऑर्थो पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई। अब दूसरा केस देखो, स्ट्रक्चर नंबर टू जरा देखो। स्ट्रक्चर नंबर टू में आपको इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी पैरा पोजीशन पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो यहां पर बोलेंगे electron density is on para position, electron density is on para position. तो अब इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल बोलेगा अरे भैया बाबू भैया पैरा पोजीशन पर भी है, वहां अटैक करो। तो इलेक्ट्रोफाइल आकर पैरा पोजीशन पे भी अटैक कर सकता है। And on structure three also, and on structure three also आपको क्या दिख रहा है, electron density is on ortho position, electron density is on ortho position. तो स्ट्रक्चर नंबर वन और स्ट्रक्चर नंबर थ्री के अंदर, structure number one on structure number one and structure number three, electron density is on ortho position, और स्ट्रक्चर नंबर टू में electron density is on para position. तो बन गया ना आपका ये OH नाम का functional group ortho and para position directing, बन गया ना ये ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग। और क्योंकि यहां पर ऑक्सीजन इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन खींचने की बजाय उसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसीलिए therefore this is also called as activating group. इसको क्या बोला जाता है? This is also called as activating group, यानी एक ऐसा ग्रुप जो रिंग को एक्टिवेट कर रहा है। यहां पर टेक्निकली क्या हो गई, रिंग इज एक्टिवेटेड। यहां पर क्या हो गया है, your ring, your benzene ring is activated, your benzene ring is activated. क्यों? क्योंकि वो रिंग एक्टिव हो गई, अब वो पैरा पोजीशन या ऑर्थो पोजीशन पर अटैक कराएगी। लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, बस यही प्रॉब्लम है कि इंडक्टिव इफेक्ट और रेजोनेंस में जीत कौन रहा है। जैसे OH के अंदर रेजोनेंस जीत गया, इंडक्टिव इफेक्ट हो रहा है लेकिन उतना नहीं हो रहा है जितना रेजोनेंस हो रहा है, उतना नहीं हो रहा है जितना रेजोनेंस हो रहा है। लेकिन, लेकिन in case of, but in case of halogen, but in case of halogen, और हेलोजन में भी कौन सा स्पेसिफिकली आपका क्लोरीन, स्पेसिफिकली आपका chlorine is considered as, is considered as is considered as partially deactivating, is partially deactivating, यानी कि रिंग को यह पार्शियली डीएक्टिवेट करने का काम करता है। क्यों? बिकॉज उसके अंदर जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है, जो इंडक्टिव इफेक्ट होता है ना, जो माइनस आई इफेक्ट होता है, is more stronger than other groups. यानी कि क्या होगा, जैसे आपने अभी OH में देखा कि OH के अंदर इंडक्टिव इफेक्ट तो काम कर रहा है, यानी कि माइनस आई इफेक्ट काम कर रहा है, ऑक्सीजन ने कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचा, लेकिन खींचने के साथ साथ उसने क्या किया, उसने रिंग में इलेक्ट्रॉन दे दिया, बोला चल रेजोनेंस कर ले। लेकिन क्लोरीन जो है वो इतनी आसानी से अपना इलेक्ट्रॉन रिंग में ट्रांसफर नहीं करेगा। यानी ये जो क्लोरीन है, ये क्लोरीन जो है ये इतनी आसानी से अपना इलेक्ट्रॉन जो है वो रिंग में ट्रांसफर नहीं करेगा, क्योंकि इसके अंदर जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो ज्यादा स्ट्रांग है, वो ज्यादा स्ट्रांग है। क्या बात समझ में आई आप लोगों को? क्या बात समझ में आ गई? ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? देख लो एक बार इसको ध्यान से, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये रेजोनेंस नहीं करते। मैंने बोला they are partially deactivating, partially deactivating, तो इसका मतलब क्या है, but ortho and para substitutions, ortho and para substitutions are observed, यानी कि ये लोग भी इनकी ऑर्थो पोजीशन पर और इनकी पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रोफाइल को जोड़ते नजर आएंगे। कोई बुराई वाली बात इसके अंदर नहीं है, ठीक है, कोई परेशानी इसके अंदर, देख लो एक बार अच्छे तरीके से। अब बात करते हैं हम लोग ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग के बाद, अब हम लोग यहां पर बात करते हैं सेकेंड चीज की, that is, that is meta directing groups. Meta directing groups. अब मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप्स कैसे होते हैं? देखो, अब आपको यहां पर ऐसे ग्रुप लेने हैं जिनके पास लोन पेयर अवेलेबल ना हो, उल्टा उनका इलेक्ट्रॉन कोई और खींच के ले जाए और उन पर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर दे। कैसे? जैसे आपके पास में यहां पर नाइट्रो ग्रुप, जैसे आपके पास में यहां पर नाइट्रो ग्रुप। अब यहां पर क्या है कि नाइट्रो ग्रुप के अंदर क्या होता है कि ये वाला जो ऑक्सीजन है ये बड़ा बदमाश है साला। देखो, इसका ऑक्सीजन का और नाइट्रोजन का यहां पर एक डबल बॉन्ड बना हुआ है, तो ये ऑक्सीजन अपने डबल बॉन्ड को विड्रॉ कर लेता है। तो विड्रॉ करने की वजह से क्या होता है, अब ये वाला जो नाइट्रोजन है ये इस ऑक्सीजन के साथ तो बढ़िया कनेक्टेड है, इधर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, लेकिन ये ऑक्सीजन ने अब एक इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर लिया और यहां पर दो लोन पेयर के साथ में एक लोन पेयर और आ गया। तो अब इस ऑक्सीजन ने नेगेटिव चार्ज ले लिया। क्यों? क्योंकि इस ऑक्सीजन ने अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखा ये, लेकिन ये नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी इसने अपने पास रख लिया, तो नाइट्रोजन के इस इलेक्ट्रॉन को इसने तोड़ दिया। अब इस वजह से नाइट्रोजन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। समझ में आई बात आप लोगों को? तो बेसिकली यहां पर आप लोगों को ऐसे फंक्शनल ग्रुप्स लेने, those functional groups which are electron withdrawing groups, जो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेंगे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स। जैसे आपने इसके पहले देखा था जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स थे, जैसे OH इलेक्ट्रॉन डोनेट करना चाहता है, लेकिन यहां पर नाइट्रो इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं कर सकता, उसको विड्रॉ करना पड़ेगा क्योंकि नाइट्रो ग्रुप के नाइट्रोजन के पास तो पॉजिटिव चार्ज आ गया। सेकेंड, आप यहां पर अगर देखोगे तो C double bond OH यानी आपका अल्डिहाइड ग्रुप। अब अल्डिहाइड ग्रुप में भी यही होगा, ये ऑक्सीजन बड़ा बदमाश है, ये अपने इलेक्ट्रॉन को तो अपने पास रखेगा और ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन को भी अपने पास ले जाएगा। तो ऑक्सीजन के पास में एक दो तीन चार ग्रुप तो पहले से मौजूद है, वन टू थ्री फोर। अब इसने क्या करा, अब इसने ऑक्सीजन के इस इलेक्ट्रॉन को तो अपने पास रखा, खुद ने इलेक्ट्रॉन को अपने पास रखा, ये कार्बन का इलेक्ट्रॉन भी अपने पास ले लिया, इससे इसके पास नेगेटिव चार्ज आ गया और कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब क्योंकि यही कार्बन ये वाले बॉन्ड से आपके Benzene के रिंग से कनेक्टेड है, ये रिंग को इलेक्ट्रॉन दे पाएगा क्या? नहीं, उल्टा उससे डिमांड करेगा, बोलेगा <laughs> मालिक मेरे को इलेक्ट्रॉन दे दो मालिक। ये भी नाइट्रोजन का ये वाला जो बॉन्ड है ये उसको Benzene से कनेक्ट करके रखेगा, तो ये Benzene से उल्टा इलेक्ट्रॉन मांगेगा, तो यहां पर कंडीशन घूम जाएगी। इसी प्रकार आप यहां पर अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप भी देख सकते हो, कीटोन फंक्शनल ग्रुप भी देख सकते हो। कीटोन वाले केस में भी सेम होगा, कीटोन वाले केस में भी आप लोगों को सेम चीज देखने मिलेगी। इसके बाद आपको यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड वाले फंक्शनल ग्रुप के अंदर भी सेम चीज देखने मिलेगी। ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लेगा तो इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये ओ नेगेटिव के साथ में तीन लोन पेयर लेकर इस प्रकार बैठ जाएगा। समझ पा रहे हैं हम लोग इस बात को? अच्छा, इसके बाद में COH अगर आपने ले लिया तो COOR ने आपका क्या बिगाड़ा है, ईस्टर फंक्शनल ग्रुप ने। भाई अगर आपके Benzene के रिंग पे ईस्टर फंक्शनल ग्रुप जुड़ जाए, इसको ईस्टर बोलते हैं, तो ईस्टर में भी ये कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ये OR हो जाएगा, यहां पर ऑक्सीजन के साथ में one two three four five six lone electron pair और ये हो जाएगा नेगेटिव चार्ज। हाँ, और चाहिए सीएन ले लो। ये वाले कंपाउंड में जो कार्बन है ये ट्रिपल बॉन्ड से नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, ये बॉन्ड कार्बन को Benzene से जोड़ता है। अब ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा तो ये कार्बन पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, नाइट्रोजन के साथ में बचेगा केवल डबल बॉन्ड और एक आ जाएगा negative charge extra lone pair के साथ। तो ये सब आपके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स हो गए। अब क्या होगा, लेट से अपन NO2 जोड़ देते हैं। अब यहां पर कौन सा इफेक्ट काम करेगा, माइनस आर या माइनस एम इफेक्ट यहां पर काम करेगा। अब ये कैसे काम करेगा चलो देखते हैं। ये लगाया मैंने Benzene का रिंग, Benzene के रिंग में अभी तीन डबल बॉन्ड्स हैं, ये हो गया एन डबल बॉन्ड ओ और ओ। अब आप लोग सब जानते हैं क्या होगा, आप लोग सब समझते हैं क्या होगा। ये वाली कंडीशन क्रिएट हो जाएगी क्योंकि जब ये नाइट्रो ग्रुप का ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर लेगा तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव और नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो मैं वही चीज यहां पर एरो से शो कर रहा हूं कि ऑक्सीजन ने एक दो तीन चार ये अपना इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लिया, इससे नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। देखो, तब ये नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को खत्म करने के लिए ये वाला कार्बन बोलेगा ठीक है मैं मेरा इलेक्ट्रॉन ये पाई वाला अपने पास रखूंगा, लेकिन मेरे पड़ोसी वाले कार्बन का यानी ये वाले कार्बन का ये वाला इलेक्ट्रॉन उठा के तेरे को दे देता हूं। तो अब यहां पर क्या कंडीशन क्रिएट हो जाएगी, यहां पर ये वाली सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाएगी कि ये वाला कार्बन अब गरीब हो जाएगा, इसके पास प्लस चार्ज आ जाएगा क्योंकि इसका जो इलेक्ट्रॉन था वो इस वाले कार्बन ने धोखाधड़ी करके इस कार्बन को दे दिया, सॉरी इस नाइट्रोजन को दे दिया। तो इस नाइट्रोजन के साथ डबल बॉन्ड बन गया। ये ऑक्सीजन बढ़िया मच्चानी लाइफ जी रहा है नेगेटिव चार्ज के साथ, और ये ऑक्सीजन को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर नंबर वन। अब अगले केस में क्या होगा, वही जो अभी थोड़ी देर पहले आप लोग इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में देखकर आए थे। अब ये पड़ोसी वाला कार्बन बोलेगा मैं तेरी मदद करता हूं, लेकिन कैसे मदद करूंगा, मैं अपना इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखूंगा, अपने पड़ोसी वाले कार्बन का जो इलेक्ट्रॉन है ये मैं तेरे को दे देता हूं। तो यहां पर इनके बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, लेकिन यहां आ जाएगा एक पॉजिटिव चार्ज, ये हो जाएगा नाइट्रोजन, ये यहां पर एक ऑक्सीजन, एक दो तीन चार पांच छह, और इधर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। फिर अगले केस में क्या होगा, अगले केस में ये वाला कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन को तो अपने पास रखेगा, लेकिन अपने पास वाले कार्बन के ये पाई इलेक्ट्रॉन को उठाकर इधर पहुंचा देगा। तो अब यहां पर ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, यहां आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, यहां बचेगा नाइट्रोजन के साथ में डबल बॉन्ड, ये ऑक्सीजन की तो लाइफ सेट है, ये ऑक्सीजन भी नेगेटिव चार्ज लेकर अभी मजे ही कर रहा है।
ठीक है। अब अल्टीमेटली क्या होगा, अब ये वाला कार्बन इस वाले कार्बन को हड़काएगा, बोलेगा साले पागल तेरी वजह से मेरे पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो ये वाला नाइट्रोजन कार्बन इस नाइट्रोजन को उसने अपने जो पहले डबल बॉन्ड दिया था वो वापस से विड्रॉ कर लेगा। तो अब ये नाइट्रोजन इस ऑक्सीजन को बोलेगा चल इलेक्ट्रॉन वापस से साले तेरी वजह से क्या क्या हो गया, तो ये एक लोन पेयर वापस इसको दे देगा। अब कंडीशन ये दिखने लगेगी कि यहां डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड, यहां डबल बॉन्ड, ये नाइट्रोजन का सिंगल बॉन्ड अब खत्म हो जाएगा और यहां पर आ जाएगा डबल बॉन्ड और ऑक्सीजन के पास में केवल दो लोन पेयर रह जाएंगे। तो अब आपने यहां पर रेजोनेंस होता हुआ देखा, इसको बोला जाता है माइनस आर या माइनस एम इफेक्ट। अब यहां वाले केस में आप क्या देख रहे हो, अब यहां वाले केस में आप स्ट्रक्चर नंबर 1 एंड स्ट्रक्चर नंबर 3 देखो। On structure number 1 and structure number 3 you will observe a positive charge और we can say least electron density, least electron density on the ortho and para position, on the ortho and para position in structure, in structure 1 and 3. Structure number 1 and structure number 3 में ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एकदम लीस्ट हो गई, एकदम लीस्ट हो गई। And in structure 2 and in structure number 2 the electron density, the electron density on meta position, the electron density on, sorry, अरे यहां पर मैंने ऑर्थो एंड पैरा कर दिया ना, यहां पर अपन केवल ऑर्थो लिखो। और स्ट्रक्चर नंबर 2 में electron density on para position, electron density on para position is least. क्या बात समझ में आई? अब एक बात बताओ, अब एक इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल को तो इलेक्ट्रॉन चाहिए, वो तो बोलेगा भैया मेरे को तो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अब जब वो इलेक्ट्रॉन लेने आएगा, इस रिंग में देखेगा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, हुर्रे, ऑर्थो पोजीशन पर स्ट्रक्चर नंबर 1 में एंड ऑर्थो पोजीशन पर स्ट्रक्चर नंबर 3 में तो पॉजिटिव चार्ज है, आइला ये पॉजिटिव और इलेक्ट्रोफाइल होने के नाते मैं भी पॉजिटिव, क्योंकि मैं इलेक्ट्रोफाइल हूं तभी तो मुझे इलेक्ट्रॉन पसंद है, तो मैं तो इलेक्ट्रॉन ढूंढ रहा हूं क्योंकि मेरे पे पॉजिटिव चार्ज है। अब अगर मैं रिंग के पास जाऊंगा तो रिंग में तो ऑर्थो पोजीशन पर पॉजिटिव चार्ज है, तो ये ऑर्थो पोजीशन का पॉजिटिव चार्ज और मेरा पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को रिपेल करेगा, तो मैं रिंग के पास जाऊंगा भी तो वो मुझे लात मार के भगा देगा, मैं रिंग के पास जाऊंगा तो ऑर्थो पोजीशन से मुझे लात मार के भगा दिया जाएगा, बोलेगा चलो कोई बात नहीं, स्ट्रक्चर नंबर टू है, वो स्ट्रक्चर नंबर टू को देखेगा, बोलेगा वो तेरी, मेरे पास तो पैरा पोजीशन पर घुसने की जगह भी नहीं है, साला पैरा पोजीशन पर भी पॉजिटिव चार्ज है, क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं क्या करूं। तो अब इस कंडीशन में so therefore in such case, so therefore in such case meta position, in such case meta position have comparatively, have comparatively more electron density, have comparatively more electron density, therefore substituents, therefore substituent will attack on meta position. आपका जो सब्स्टिट्यूएंट है फिर वो मजबूरी में कहां चला जाएगा, मेटा पोजीशन। वो बोलेगा देखो स्ट्रक्चर नंबर वन में मेटा पोजीशन खाली, स्ट्रक्चर नंबर टू में मेटा पोजीशन खाली, स्ट्रक्चर नंबर थ्री में मेटा पोजीशन खाली। वन टू थ्री तीनों कंडीशंस में या तो ऑर्थो पे पॉजिटिव है या पैरा पे पॉजिटिव है, यानी ortho para ortho para ortho para कभी ना कभी पॉजिटिव हो रहा है, लेकिन मेटा कभी पॉजिटिव नहीं हो रहा। तो यहां पर यह बात हो गई कि चलो ठीक है, अंधों में एक काना आदमी है जिसको हमने हमारा राजा बना दिया, कुछ नहीं से कुछ बेहतर है। क्या यह बात समझ में आई? जैसे कांग्रेस पार्टी में कोई नेता नहीं तो चलो राहुल गांधी से ही काम चला लिया। समझ में आ रही बात आप लोगों को? चलो ठीक है, आज घर में मैगी नहीं है, कुछ खाने को नहीं है, जेब में पैसा नहीं है, चलो लौकी की सब्जी खा लेते हैं, कुछ नहीं से कुछ बेहतर। इसीलिए मजबूरी में आपके सब्स्टिट्यूएंट को, क्योंकि ऑर्थो और पैरा पर पॉजिटिव चार्ज मिल रहा है, तो वो बोलेगा कम से कम मेटा पे पॉजिटिव तो नहीं है, कम से कम मेटा पर ऑर्थो और पैरा के मुकाबले थोड़ा सा तो नेगेटिव चार्ज है, थोड़े से तो इलेक्ट्रॉन मौजूद है, चलो हम वहीं पर अटैक कर लेंगे। And therefore such group becomes meta directing. So therefore ये जितने सारे ग्रुप्स हैं ये सब मेटा डायरेक्टिंग की कैटेगरी में आ जाते हैं। अब एक बात बताओ, यहां पर रिंग कोई बहुत अच्छी फेवरेबल है अटैक करने के लिए? भाई यहां तो यही बात हो गई ना कि कुछ नहीं मिला तो दे दो आप कोई भी। वो मीम्स देखते ना, जब आप तीस इकतीस साल के हो जाते हो और घर वाले पूछते बेटा कैसी लड़की चाहिए तुझे शादी करने के लिए, लड़का क्या बोलता है नाना पाटेकर की स्टाइल में वेलकम वाले, दे दो अब कोई भी, कोई भी चलेगी। मतलब यहां तो कोई भी चलेगी वाला केस हो गया। तो आप बताओ क्या ये फेवरेबल है रिएक्शंस के लिए? नहीं। So therefore, so therefore these groups are, so therefore these functional groups are also called as डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स। ये ग्रुप को डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स भी बोला जाता है। These groups are called as deactivating groups. ठीक है, कोई परेशानी, कोई दिक्कत? ये minus R minus M effect show करेंगे क्योंकि ये ऐसे फंक्शनल ग्रुप होते हैं जिनके खुद के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है और रिंग में पॉजिटिव। तो ऐसे ग्रुप जिनके खुद के ऊपर नेगेटिव आ जाए वो माइनस आर इफेक्ट करते हैं, और ऐसे ग्रुप्स जो खुद पॉजिटिव हो जाए और रिंग में नेगेटिव डाल दें तो खुद पॉजिटिव होगा, इसलिए प्लस आर या प्लस एम इफेक्ट। ठीक है, चलिए इतना नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। तो अब last topic that is carcinogenicity. तो ये हम लोग सीधे इसके एनसीईआरटी के पार्ट को ही पढ़ेंगे, ज्यादा लोड नहीं लेंगे इसके अंदर। देखो तो अब ये एक्चुअली कार्सिनोजेनिसिटी का मतलब क्या होता है, आप सब लोग जानते होंगे इस बात को। कार्सिनोजेनिसिटी मतलब कैंसर कॉजिंग, और टॉक्सिसिटी मतलब जो ह्यूमन बीइंग के लिए, एनिमल्स के लिए हार्मफुल हो। तो ऐसे benzenes and polynuclear hydrocarbon which contain two benzene rings fused together are toxic and said to possess cancer producing property. यानी आपके ऐसे एरोमेटिक कंपाउंड्स जिनमें एक से ज्यादा Benzene की रिंग एक दूसरे से जुड़ी हुई हो, ऐसे कंपाउंड्स में कैंसर कॉजिंग प्रॉपर्टीज आ जाती है और ये ह्यूमन बींग्स के लिए या एनिमल्स के लिए हार्मफुल या लीथल हो जाता है। Such polynuclear hydrocarbons are formed on incomplete combustion of organic material like tobacco, coal and petroleum. यानी क्या होता है, इस प्रकार के कंपाउंड्स बनाने के लिए हमें hydrocarbons का इनकम्प्लीट कंबशन, जैसे टबैको, कोल या पेट्रोलियम का जब आप इनकम्प्लीट कंबशन करते हो तो इनकम्प्लीट कंबशन का नतीजा होता है कि इस प्रकार के एक से ज्यादा Benzene रिंग के जुड़ने से ऐसे कंपाउंड बन जाए। और जब ये ह्यूमन की बॉडी में एंटर करते हैं, ये हमारी बॉडी में बायोकेमिकल रिएक्शंस करते हैं। बायोकेमिकल रिएक्शंस करने की वजह से हमारी बॉडी का जो डीएनए होता है वो डैमेज हो जाता है और कैंसर हो जाता है। क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? बस इतना समझने वाली बात है। कौन कौन से ऐसे स्ट्रक्चर्स है जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकते हैं, ये रहे इनके कुछ नाम। देखो आप, पहले कंपाउंड में एक, दो, तीन और चार रिंग फ्यूज्ड है, इसको बोलते हैं one comma two benza anthracene, one comma two benza anthracene. समझ में आई बात आपको? इसमें आप देखो एक, दो, तीन, चार Benzene की रिंग है, यहां पर एक पेंटाइल रिंग है, एक पेंटेन की साइक्लिक रिंग है और एक मिथाइल ग्रुप है। इसको बोलेंगे three methyl, three methyl cholanthracene, यहां आप देखो एक दो तीन चार पांच रिंग फ्यूज्ड है, वन कॉमा टू बेंजपायरीन। यहां देखो one two three four five, five rings यहां भी फ्यूज्ड है, one comma two comma five comma six di benzene anthracene. और यहां देखो एक दो तीन चार रिंग है जिसमें सेकंड नंबर वाली रिंग के यहां और यहां आपको मिथाइल ग्रुप दिख रहा है। तो nine comma ten di methyl one comma two benza benz anthracene. तो बेसिकली ये कंपाउंड आप लोगों के लिए कार्सिनोजेनिक होते हैं। खैर इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको केवल पता होना चाहिए इनके नाम। एंड विद दिस हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। अब हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन वाले चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे क्लास 11 के सिलेबस के अंदर। एंड, um, क्योंकि इस साल सीबीएसई के अंदर आपका पी ब्लॉक और I think S block hydrogen ये हटा दिया है, तो वो मैं इस साल सिलेबस में नहीं करा रहा हूं। लेकिन जो जेई और NEET वाले बच्चे हैं आप चिंता ना करें, आपका सिलेबस कंटिन्यूड रहेगा। हम पहले यहां पर रेडॉक्स कंप्लीट कर ले ताकि इलेवेंथ वालों का सिलेबस कंप्लीट हो जाए, फिर इलेवेंथ के बचे हुए चैप्टर जैसे S block, P block, hydrogen, ये हम साथ साथ में कंप्लीट करेंगे। तो Jugnoo Series जो है, Jugnoo Series केवल सीबीएसई के लिए नहीं सबके लिए है। तो पहले सीबीएसई के कंप्लीट कर दें, फिर बाकी बचे हुए चैप्टर रिकॉर्ड करके प्रॉपरली एक प्लेलिस्ट बना देंगे जिसको आप आगे नेक्स्ट ईयर भी फॉलो कर सकोगे। ठीक है, चलिए बाय बाय, टेक केयर।